नमस्ते दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. तो आज हम जानेंगे railway में इस्तेमाल होने वाली फिश प्लेट और फिश बोल्ट्स के बारे में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि फिश प्लेट क्या होती है। फिश प्लेट एक प्रकार का रोल्ड सेक्शन होता है जो रेल के दोनों सिरों को बोल्ट्स की मदद से जोड़ता है। ये रेलों को वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों प्लेन्स में करेक्ट पोजीशन में जोड़े रखता है, क्योंकि ये मछली के रूप में दिखता है, इसलिए इसको फिश प्लेट और लगने वाले बोल्ट्स को फिश बोल्ट्स कहते हैं। भारतीय railway में सभी जॉइंट सस्पेंडेड जॉइंट रखे जाते हैं क्योंकि इससे उनको आसानी से बदला और मेंटेन किया जा सकता है और ये रेलों के बराबर इलास्टिसिटी प्रदान करता है और साथ ही साथ एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन भी प्रोवाइड कराता है। अब बात करते हैं कितने प्रकार के फिश प्लेट railway में इस्तेमाल होते हैं। Ordinary fish plate, joggled fish plate, combination fish plate, special fish plate. Ordinary fish plate, इस तरह की फिश प्लेट्स को आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इसमें दो प्रकार के फिश प्लेट्स होती हैं। एक चार फिश बोल्ट्स वाली होती है और दूसरी सिक्स फिश बोल्ट्स वाली होती है। एल डब्ल्यू आर में सिक्स बोल्ट्स वाली फिश प्लेट्स का इस्तेमाल किया जाता है और एल डब्ल्यू आर के अलावा फोर बोल्ट्स वाली कहीं भी यूज कर सकते हैं। अब देखते हैं joggled fish plates. Joggled fish plates को एक तो थर्माइट वेल्डिंग जोड़ पर इस्तेमाल किया जाता है वेल्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए, और दूसरा आपातकालीन परिस्थितियों के लिए, या तो रेल फ्रैक्चर में या फिर समर या विंटर प्रिकॉशन के दौरान हर वन किलोमीटर में फिक्स करके रखा जाता है। जॉगल्ड फिश प्लेट्स दो प्रकार की होती है, two five and slotted, unslotted. अब जानते हैं combination fishplates. इन फिश प्लेट्स को दो अलग रेल सेक्शन को जोड़ने के लिए किया जाता है। इन प्लेट्स को जोड़ते समय कोई भी गैप स्पेस ना दे। इसके हर सेट में फोर फिश प्लेट्स होती है। railway में ब्रॉड गेज ट्रैक में 60 kg, 52 kg combination fish plates इस्तेमाल किया जाता है। अब जानते हैं सबसे इंपॉर्टेंट फिश प्लेट्स के बारे में। स्पेशल फिश प्लेट्स, इसमें दो प्रकार की फिश प्लेट्स उसे होती है। इंसुलेटिंग फिश प्लेट्स फोर बोल्ट्स वाली, Glued joint सिक्स बोल्ट्स वाली। इन दोनों का काम ट्रैक सर्किट को ब्रेक करना होता है। ये आमतौर पर आपको स्टेशन यार्ड और ब्लॉक सेक्शन में देखने को मिलेगा। आइए कुछ RDSO drawing नंबर देखते हैं जो कि भारतीय railway में इस्तेमाल होती है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए उसके लिए कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।